Gurugram news channel के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि कोई खबर रह ना जाए। नमस्कार, मैं हूं सुनील यादव और आप देख रहे हैं gurugram news, जहां दिखाई जाती हैं खबरें सिर्फ आपके शहर की। आज एक पूर्व फौजी हमारे इस सिस्टम से हार कर डीसी के दरवाजे के बाहर धरने पर बैठ गया। एक वो फौजी जिसने उन्नीस साल अपनी जीवन के देश सेवा में दे दिए और ऑन ड्यूटी उनके साथ एक ऐसा हादसा हुआ कि आज नब्बे प्रतिशत से ज्यादा उनका शरीर दिव्यांग हो चुका है। पिछले लगभग नौ सालों से वो gurugram के अधिकारियों के दफ्तरों के चक्कर काट रहे हैं, लेकिन उनको उनका हक नहीं मिल रहा है। हम बात कर रहे हैं gurugram के काकरोला के रहने वाले पूर्व फौजी मनोज शर्मा की, जो कि एयरफोर्स में उन्नीस साल तक उन्होंने देश सेवा की, लेकिन साल दो हज़ार आठ में जम्मू कश्मीर में ड्यूटी के दौरान उनके साथ एक सड़क हादसा हुआ जिसमें उनका आधे से ज्यादा शरीर पैरालाइज हो गया। अब कमर के नीचे उनका शरीर बिल्कुल भी काम नहीं करता है। सरकार की एक पॉलिसी थी कि ऑन ड्यूटी अगर कोई भी फौजी शहीद हो जाता है या फिर दिव्यांग हो जाता है तो उनको दो सौ वर्ग गज की एक जमीन दी जाती है ताकि उस पर वो अपना मकान बना सके। इसी हक के लिए मनोज शर्मा पिछले लगभग नौ सालों से gurugram के तमाम अधिकारियों के दफ्तरों के चक्कर काट रहे हैं, लेकिन उनको उनका हक नहीं दिया जा रहा है। मनोज शर्मा का कहना है कि वो प्रधानमंत्री कार्यालय से लेकर और डीसी कार्यालय तक हर जगह अपनी याचिका डाल चुके हैं, लेकिन अधिकारियों की इतनी लेट लतीफी है कि उनकी एक सुनवाई नहीं हो रही है। इसी से परेशान होकर आज मनोज शर्मा वकील कुलभूषण भारद्वाज और सामाजिक कार्यकर्ता ऋतुराज के साथ dc ऑफिस पहुंचे और dc ऑफिस के सामने ही उनके दरवाजे के बाहर ही ये लोग धरने पर बैठ गए। तकरीबन आधे घंटे तक वहीं पर ये लोग धरने पर बैठे रहे। हालांकि आज gurugram के डीसी मुख्यमंत्री के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में व्यस्त थे, इसीलिए सीटीएम महोदय यहां पर पहुंचे और उनकी व्यथा को सुना। सीटीएम सिद्धार्थ दहिया ने मनोज शर्मा को आश्वासन दिया है कि एक दो दिन में वो डीसी साहब से मुलाकात करके उनका मुद्दा उनके सामने रखेंगे और जो भी उनका हक मिलने में अड़चने आ रही हैं उसको जल्द से जल्द दूर कराया जाएगा। हालांकि पूर्व फौजी मनोज शर्मा dc ऑफिस तो पहुंचे थे अपने सभी सेना मेडल लौटाने के लिए, क्योंकि जिस देश के लिए उन्होंने सेवा की, अपनी जिंदगी के उन्नीस साल दे दिए, उस देश ने उनको दो सौ वर्ग गज का एक जमीन का टुकड़ा भी नहीं दिया और नौ साल तक सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटते काटते वो थक चुके हैं।
सर, मैं एक दिव्यांग सैनिक हूँ और बीस साल देश की सेवा करने के बाद मुझे आज ये दिन देखना पड़ा कि मैं dc ऑफिस में आना पड़ा। सर, मेरे को एक प्लॉट मिलना था दो सौ वर्ग गज़ का, जो कि नौ साल से संघर्षरत रहते हुए वो नहीं मिल पाया।
मेरे को एक प्लॉट सरकार ने दिया भी, प्रशासन ने दिया, लेकिन वो डिस्प्यूटेड दिया। मेरे साथ फ़ोटो खिंचाई बी डी ओ ने, डी डी पी ओ ने, सब ने, लेकिन वो डिस्प्यूटेड था। बाद में पता चला पुलिस बुला गई। तो ये मेरे एक मानसिक आघात लगा, एक दिव्यांग सैनिक की भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया गया था ये। आज हमने यहाँ अपना ज्ञापन सौंपा है, डीसी साहब तो मिले नहीं, लेकिन मीणा साहब मिले, तो अब देखते हैं कि क्या कार्रवाई। इन्होंने आश्वासन दिया कि एक दो दिन आप मुझे दीजिए, तो कुछ करके देखते हैं। अभी
उम्मीद है कि अब जल्दी आपको आपका हक मिल पाएगा।
उम्मीद की जा सकती है सर अभी, क्योंकि उन्होंने आश्वासन ही ऐसा दिया है।
तो अभी तमाम अधिकारियों के आप लोगों ने चक्कर काटे, आज किस मन से आया था आप? मेडल लौटाने आया था वापस अपने?
जी जी, आज मेरा बस यही था कि जब सरकार एक सैनिक के साथ अब कुछ नहीं कर सकती है तो मेरे पास ये रखने की कोई मैं हक नहीं है और मैं इनको नहीं रखूँगा। तो आज मैं प्रशासन को, डीसी साहब को अपने मेडल लौटाने के लिए आया था, लेकिन उन्होंने बड़े ही आत्मीय भाव से मेरे को आश्वासन दिया है कि आपका काम करेंगे अभी।
तो अब उन्होंने आश्वासन दिया है, अगर उसके बाद भी आपको आपका हक नहीं मिलता तो आगे क्या कदम होगा?
तो फिर यही काम कदम दोबारा उठाया जाएगा कि मैं फिर से मेडल लौटाने की कोशिश करूँगा।
महोदय से एक बार चर्चा करेंगे, देखते हैं, अभी फाइल का अवलोकन करेंगे, उपायुक्त महोदय से एक बार बात करेंगे, डी डी पी ओ को बुला के साहब को मैं एक बार सारा मसौदा पेश करूंगा, साहब का क्या व्यू है, क्या निर्देश मिलते हैं, कितनी जल्दी कितनी प्रॉम्प्टली इसको सुलझाने की कोशिश होती है, देखते हैं डी डी पी ओ के साथ।
जिस समय पूर्व फौजी मनोज शर्मा dc ऑफिस के बिल्कुल बाहर धरने पर बैठ गए थे, उसी दौरान वहां पर भीड़ भी इकट्ठी हो गई। भीड़ इकट्ठी देख वहां पर पुलिस बल बुला, बुला लिया गया और दर्जनों लोग वहां खड़े होकर मनोज शर्मा की वीडियो बनाने लगे। जब ये सारी बातें सी टी एम तक पहुंची तो उसके बाद सी टी एम मौके पर आए और उन्होंने एक आश्वासन दिया। वहीं वकील कुलभूषण भारद्वाज और सामाजिक कार्यकर्ता ऋतुराज का कहना है कि अगर अभी भी जिला प्रशासन मनोज शर्मा को उनका हक नहीं देता है तो इस लड़ाई को आगे तक ले जाया जाएगा और मनोज शर्मा को उनका हक जरूर दिलवाया जाएगा।
कारण केवल ये है शासन और प्रशासन की विफलता। माननीय प्रधानमंत्री जी से लेकर और उपायुक्त तक श्रीमान जो हमारे मनोज जी हैं, जो कि विकलांग हो गए, छाती से नीचा पूरा हिस्सा सौ परसेंट, और इनको जो स्कीम है दो सौ गज का प्लाट जो मिलना था वो पिछले आठ वर्षों से ये लगातार चक्कर लगा रहे हैं। इनको केवल और केवल आश्वासन और एक भूमि सौ गज का जो टुकड़ा था उस पर अवैध कब्जा वीडियो के माध्यम से, चित्र के माध्यम से तो करा दिया, लेकिन ना उसकी रजिस्ट्री कराई और ना उसको पेपर के अंदर इनको वहीं पर दिया गया। तो पिछले आठ वर्षों से ये चक्कर लगा रहे हैं। आज हमने, जैसा कि हमारे मनोज जी की भावना थी कि जो मैंने देश की सेवा की है और जो मुझे मेडल मिले हैं देश सेवा करते हुए, मैं इनको शासन और प्रशासन के उत्पीड़न के कारण, लापरवाही के कारण मैं आज इसको उपायुक्त महोदय को वापस करना चाहता हूं। तो आज हम इनके जो मेडल इनको मिले, बड़े दुख के साथ हम इनको वापस करने आए थे कि आप दो सौ गज का प्लाट तो आप तो नहीं दे सकते सैनिक को, लेकिन सैनिक जो देश की सेवा की और दो जो मेडल मिले हैं ये आपको ससम्मान वापस करना चाहते हैं। लेकिन अभी जो आ, हमारे जो अधिकारी जी आए उन्होंने आश्वस्त किया है हमारे को कि आप मुझे एक दो दिन का समय दें और मैं निश्चित रूप से जो मनोज जी की पीड़ा है उस पर मरहम लगाने का प्रयास करता हूं। तो हमें विश्वास भी हुआ है और हम उनका धन्यवाद भी करते हैं। लेकिन अगर इसमें कुछ किंतु परंतु हुआ तो फिर दोबारा से पुनः हम यहीं पर आकर और अपने इस धरने को आगे बढ़ाएंगे।
देखिए, अगर आज हम आए थे आ, आ, ये चाहते थे कि अपनी जो मेडल्स हैं वो प्रशासन को और सरकार को वापस करें, लेकिन दैया साहब मिले और उन्होंने आश्वासन दिया है कि वो उच्च अधिकारियों से बातचीत करेंगे और कल हमारे को जो भी तस्वीर है वो क्लियर करके बताएंगे। अगर वो तस्वीर कल क्लियर नहीं होती है तो हम दोबारा वापस आएंगे और यहीं पे धरना देंगे, और जब तक धरना देंगे जब तक वो दो सौ गज का प्लॉट जो एक सैनिक का अधिकार है वो सरकार नहीं देती है, जब तक हम यहीं बैठेंगे।
साल दो हज़ार तेरह में बीजेपी ने जब नरेंद्र मोदी को अपने प्रधानमंत्री का पद का उम्मीदवार बनाया तो नरेंद्र मोदी ने सबसे पहली रैली हरियाणा के रेवाड़ी में पूर्व फौजियों के लिए ही की थी। लेकिन उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद देश में पूर्व फौजियों के साथ किस तरह का सलूक होता है, उन्हें अपने हक पाने के लिए किस तरह एड़ियां रगड़नी पड़ती हैं, उसकी एक जीती जागती तस्वीर है। अब देखना होगा कि पूर्व फौजी मनोज शर्मा को उनका हक ये लाचार सिस्टम कब तक और कितनी जल्दी दे पाता है। इस खबर के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर दीजिएगा। साथ ही साथ आप इस खबर को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि हमारे जो अंधे बहरे सिस्टम बैठा है उस तक ये तस्वीरें पहुंच सके। नमस्कार।